तो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RohitMantra में। तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में class 10 के विज्ञान के माडल पेपर को हम लोग हल करने वाले हैं, जो आपकी बोर्ड पेपर में 100% यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर दोस्तों आप लोग 27 फरवरी का विज्ञान का पेपर देने वाले हैं तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज मैं ऐसे प्रश्नों को बताने वाला हूँ जो आपके बोर्ड पेपर में 100% यहाँ से क्वेश्चन आएंगे। तो दोस्तों चलिए प्रश्न की ओर चलते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो आपका पहला क्वेश्चन रहेगा, यहाँ पर देखिए जो खंड आ रहेगा क्या रहेगा, बहुविकल्पी रहेगा। क्या रहेगा, खंड आपका बहुविकल्पी क्वेश्चन रहेगा। कितने नंबर के, 20 क्वेश्चन के। दोस्तों जितनी भी प्रश्न बताऊंगा सबको तैयार कर लेना और 100% आपको 27 फरवरी को यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर देखिए जो आपका पहला क्वेश्चन है, जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है? तो बताइए, क्रिस्टलीय लेंस पर, स्वच्छ मंडल पर, परितालिका पर, पुतली पर। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट बताइए, जिनको आ रहा है इसका कमेंट जरूर करें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डियर स्टूडेंट स्वच्छ मंडल पर, इसको याद रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आप तैयार कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपका देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वोल्टता को निरूपित करता है? किया गया कार्य प्रति विद्युत धारा गुणे समय, उसके बाद किया गया कार्य गुणे आवेश, उसके बाद देखिए यहाँ पर है किया गया कार्य गुणे समय प्रति विद्युत धारा, उसके बाद किया गया कार्य गुणे आवेश गुणे समय। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका किया गया कार्य विद्युत धारा गुणे समय, ये आपका पहला ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस स्थिति में कोई अवतल दर्पण वस्तु बिंब से बड़ा वास्तविक प्रतिबिंब बना सकता है? जब वस्तु बिंब दर्पण की वक्रता केंद्र पर हो, जब वस्तु बिंब दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच हो, जब वस्तु दर्पण के फोकस और वक्रता केंद्र के बीच हो। उसके बाद देखिए चौथा जो ऑप्शन दिया गया है, जब वस्तु बिंब दर्पण की वक्रता त्रिज्या से अधिक दूरी पर हो। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी स्टूडेंट, वो हो जाएगा आपका तीसरा ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी गा ऑप्शन राइट हो जाएगा, जब वस्तु बिंब दर्पण के फोकस और वक्रता केंद्र के बीच हो, ये इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए डियर स्टूडेंट, चौथा क्वेश्चन है, कक्षा में सबसे पीछे बेंच पर बैठा कोई विद्यार्थी श्यामपट्ट पर लिखे अक्षरों को पढ़ सकता है, परंतु पाठ्य पुस्तक में लिखे अक्षरों को नहीं पढ़ पाता। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? विद्यार्थी के नेत्र का निकट बिंदु, बिंदु उससे दूर हो गया है, विद्यार्थी के नेत्र का निकट बिंदु उसके पास आ गया है, विद्यार्थी के नेत्र का दूर बिंदु उसके पास आ गया है, विद्यार्थी के नेत्र का दूर बिंदु उससे दूर हो गया है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा डियर स्टूडेंट, विद्यार्थी के नेत्र का निकट बिंदु उससे दूर हो गया है, इसको याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपका देखिए पांचवा क्वेश्चन है, पांच पद पांच प्रतिरोधकों जिनमें प्रत्येक का प्रतिरोध एक बटा पाँच ओम का उपयोग करके कितना न्यूनतम प्रतिरोध बनाया जा सकता है? यहाँ पर देखिए एक, एक बटा एक बटा पाँच ओम, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर देखिए दिया गया है एक बटा पच्चीस ओम, गा ऑप्शन है देखिए एक बटा दस ओम, घा ऑप्शन है पच्चीस ओम। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बताइए पाँचवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट बताइए। जिनको आ रहा हो कमेंट जरूर करें। तो बताइए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका एक बटा पच्चीस ओम। क्या हो जाएगा? एक बटा पच्चीस ओम। चलिए अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखिए, दिए गए चित्र के अनुसार कागज के तल में स्थित किसी क्षैतिज तार में पूर्व से पश्चिम की ओर कोई नियत धारा प्रवाहित हो रही है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा उत्तर से दक्षिण की ओर उस बिंदु पर होगी जो तार के ठीक ऊपर है, तार के ठीक नीचे है। उसके बाद देखिए कागज के तल में तार उत्तर में स्थित है, कागज के तल में तार के दक्षिण स्थित है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तार के ठीक नीचे है, इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर देखिए सातवां है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा अनंत पर स्थित किस, किसी वस्तु का प्रतिबिंब अत्यधिक छोटा बनेगा? केवल दर्प, केवल अवतल दर्पण, केवल उत्तल दर्पण, केवल उत्तल लेंस, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, अवतल लेंस तथा उत्तल लेंस। तो बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट बताइए। सातवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सातवें का राइट आंसर हो जाएगा आपका अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, अवतल लेंस तथा उत्तल लेंस। अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखिए उपखंड खा आ गया। अब देखिए इसका बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट बताइए। एक मिश्र धातु है, एक तत्व, एक यौगिक, एक समांगी मिश्रण, एक विषमांगी। बताइए जो मिश्र धातु होता है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जो मिश्र धातु होता है दोस्तों समांगी मिश्रण है, क्या है? समांगी मिश्रण, गा ऑप्शन राइट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों दो, दो धातुओं से मिलकर बना होता है जो, उससे हम लोग मिश्र धातु कहते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है निम्नलिखित में से संतृप्त असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को पहचानिए। इसमें बोल रहा है दोस्तों असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को पहचानना। ऑप्शन देखिए यहाँ पर दिया गया है C H three single bond है, C H two single bond, C H two C H three. यहाँ पर देखिए C H three single bond, फिर यहाँ पर देखिए सी एच डबल बॉन्ड है, इसके बाद देखिए C H single bond C H three दिया गया है। यहाँ पर देखिए C H three single bond, यहाँ पर भी C H three single bond, उसके बाद देखिए single bond C H three यहाँ पर भी दिया गया। चौथा ऑप्शन है C H three single bond, फिर यहाँ पर देखिए C H three single bond, उसके बाद देखिए यहाँ dual bond C H two दिया गया। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट, नौवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दिया गया है ए तथा बी दोनों, बी तथा डी दोनों, गा ऑप्शन दिया गया सी तथा डी, उसके बाद गा है बी तथा सी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी तथा डी दोनों, यानी खा ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी जो आपका खा है वो सही हो जाएगा, बी तथा बी तथा डी। यहाँ पर देखिए बी क्या है, बी यहाँ पर देखिए C S three single bond, उसके बाद डी यहाँ पर देखिए सिंगल बॉन्ड दिया गया है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है आपका दसवां क्वेश्चन है, ठोस ठोस कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ तीव्रता से अपक्रिया कर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है तथा साथ में ऊष्मा उत्पन्न उत्पन्न होती है। इस प्रक्रिया को चूने का बुझाना कहते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जल में घुलकर इसका विलयन बनाता है जिसे चूने का पानी कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन चूने के बुझाने तथा इसके विलयन को बनाने के लिए सत्य है? यह एक ऊष्मा शोषी अपक्रिया है, यह एक ऊष्मा क्षेपी अपक्रिया है, परिणामी विलयन की पीएच सात से अधिक होगी, परिणामी विलयन की पीएच सात से कम होगी। तो बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर डियर स्टूडेंट हो जाएगा बी तथा सी दोनों, यानी जो आपका बी ऑप्शन है भी सही है, उसके बाद सी ऑप्शन है भी, यानी यह एक ऊष्मा क्षेपीय अपक्रिया है और परिणामी विलयन की पीएच सात से अधिक होगी। चलिए अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखिए, एक परमाणु की परमाणुवीय त्रिज्या का निम्नलिखित में से कौन सा सही प्रदर्शन है? यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया गया है, का में आ तथा दूसरा पहला, खा में देखिए दूसरा तीसरा दिया गया है, उसके बाद देखिए गा ऑप्शन है तीसरा और चौथा, यहाँ पर घा ऑप्शन है पहला तथा चौथा। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दिया गया है पहला दूसरा तीसरा चौथा। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट? इसका बताइए ग्यारहवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ग्यारहवें का राइट आंसर हो जाएगा आपका खा ऑप्शन राइट हो जाएगा, इसको याद रखिएगा, यानी दूसरा, यानी ये आपका भी सही है और तीसरा भी सही है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, कॉलम ए में दिए गए रासायनिक पदार्थों का सुमेलन कॉलम बी में दिए गए उनके अनुप्रयोगों से कीजिए। यहाँ पर देखिए कॉलम ए है, उसके बाद कॉलम बी है, मिलान करना यहाँ पर देखिए सुमेल का सही सेट है। तो बताइए बारहवें का राइट आंसर क्या है? बारहवें का गा ऑप्शन सही हो जाएगा, इसको याद रखिएगा, गा ऑप्शन सही हो। ये जो आपका है देखिए दोस्तों, ये ये आपका जो ब्लीचिंग पाउडर है विरंजन से मिल जाएगा, इसी तरह आप मिला लीजिएगा, यहाँ पर जो आपका गा ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए तेरहवा, नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है लवण अम्ल क्षार सूचक। तो बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा अम्ल। अम्ल जो होता है नीले लिटमस पत्र को क्या कर देता है? लाल कर देता है। अगला क्वेश्चन आपका देखिए, चूने के पानी से भरी परखनली में जब मुंह द्वारा फूंका जाता है तब चूने का पानी किसकी मौजूदगी के कारण दुधिया हो जाता है? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, जलवाष्प। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। किसके द्वारा होता है? कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, कुछ डायनासोरों में एक एक पर पिच मौजूद थे किंतु उड़ नहीं सकते थे, लेकिन पक्षियों में पर होते हैं जो उन्हें उड़ने में मदद करते हैं। विकास के संदर्भ में इसका यह अर्थ हुआ कि सरीसृपों की उत्पत्ति पक्षियों से हुई। सरीसृपों और पक्षियों के बीच कोई विकास संबंध नहीं है। दोनों ही जीवों में पर पिच समजात अंग है। पक्षियों की उत्पत्ति सरीसृपों से हुई है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पक्षियों की उत्पत्ति सरीसृपों से हुई है। एक ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखिए, यदि किसी जीव का जीवाश्म पृथ्वी की अपेक्षाकृत गहरी परतों से प्राप्त हुआ है तब हम भविष्यवाणी कर सकते हैं कि जीव का विलोप हाल ही के कुछ वर्षों में हुआ है। जीव का विलोप हजारों वर्ष पूर्व हुआ है। पृथ्वी की परतों में जीवाश्म की स्थिति का जीव के विलुप्त होने की अवधि में कोई संबंध नहीं है। विलुप्त होने होने की अवधि का निर्धारण नहीं किया जा सकता। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा सोलहवें का? तो सोलहवें का राइट आंसर हो जाएगा आपका खा ऑप्शन राइट हो जाएगा, जीव का विलोप हजारों वर्ष पूर्व हुआ है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए डियर स्टूडेंट, चित्र में भाग ए बी सी किस क्रम में होते हैं? यहाँ पर देखिए बीजपत्र, प्रा, प्रांकुर और मूलांकुर, प्रांकुर मूलांकुर और बीजपत्र, प्रांकुर बीजपत्र मूलांकुर, मूलांकुर बीजपत्र और प्रांकुर। तो बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका गा ऑप्शन, यानी प्रांकुर, उसके बाद बीजपत्र, उसके बाद क्या होता है मूलांकुर होता है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका देखिए, अमृता देवी बिश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार भारत सरकार द्वारा किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? जीवन संरक्षण हेतु, पौधे की कटाई के लिए, जीव प्रौद्योगिकी क्षेत्र में, जल संरक्षण हेतु। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका इसका राइट आंसर हो जाएगा जीव संरक्षण हेतु। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, यदि मटर के यदि मटर के एक गोल गोले तथा हरे रंग के बीज वाले पौधे कैपिटल आर, उसके बाद वाई वाई झुर्रीदार तथा पीले रंग के बीज वाले पौधे स्मॉल are, उसके बाद कैपिटल वाई वाई में संकरण कराया जाए तो एफ वन के बीज कैसे होंगे? गोल और पीले, गोल और हरे, झुर्रीदार और हरे, झुर्रीदार और पीले। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका गोल और पीले, इसका पहला ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए बीसवां क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट, निम्नलिखित चित्र में अंकित ए मादा जनन तंत्र के किस भाग को प्रदर्शित करता है? ग्रीवा, योनि, गर्भाशय, अंडाशय। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अंडाशय को प्रदर्शित करती है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, अब जो आपका खंड बा आ गया दोस्तों, अब देखिए वर्णनात्मक प्रश्न आ गया जिसमें आपको लिखना रहेगा। ये तो आपके बीस बहुविकल्पी हैं जो आपको ओएमआर सीट पे भरना रहेगा। अब देखिए इसमें भी जितने क्वेश्चन हैं मैं बताऊंगा सारे के सारे क्वेश्चन आपको तैयार कर लेने हैं, क्योंकि दोस्तों जो आपके बोर्ड पेपर में क्वेश्चन बनेंगे लॉन्ग क्वेश्चन, वो सभी आपके माडल पेपर से ही क्वेश्चन बनते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन है, गोली दर्पणों द्वारा परिवर्तन के लिए चिन्ह प्रपटी लिखिए। ये भी very very most important question दोस्तों, कई बार आपके बोर्ड पेपर में पूछा गया है, इसको तैयार कर लेना। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है, वायुमंडल से अपवर्तन किस प्रकार होता है? तारे क्यों टिमटिमाते हैं जबकि ग्रह नहीं टिमटिमाते? ये देखिए चार नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, very very most important question है। सारे के सारे क्वेश्चन आपको तैयार कर लेने हैं और आपके बोर्ड पेपर के लिए सभी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको ध्यान रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए डियर स्टूडेंट, ओम दो ओम, तीन ओम तथा छः ओम तीनों प्रतिरोधकों को किस प्रकार संयोजित करेंगे? इसको देखिए प्रतिरोध दिया चार ओम एक ओम, ये कितने नंबर का दोस्तों? चार नंबर का है। Very very most important question दोस्तों, इसको आप इस तरह लगा लेंगे, very very most important question है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम में अंगूठे की दिशा क्यों निर्दिष्ट करती है? उसके बाद यह नियम किस प्रकार फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम से भिन्न है? कि किसी क्षैतिज शक्ति संचरण लाइन में पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, इसके ठीक नीचे की किसी बिंदु पर तथा इसके ठीक ऊपर के किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? ये कितने नंबर का दोस्तों? छः नंबर का है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको तैयार कर लेना। इसके बाद देखिए अथवा करके दिया है, अथवा करके दिया है, इसको ध्यान रखिएगा। विद्युत मोटर का सिद्धांत तथा कार्यविधि स्पष्ट कीजिए, विद्युत मोटर में विभक्त वलय का क्या महत्व है। अब देखिए दोस्तों, जो विद्युत मोटर से रिलेटेड आपके बोर्ड पेपर में गारंटी के साथ पूछा जाएगा, या तो आप जनित्र तैयार कर लीजिएगा, जनित्र के जितने भी उसमें हेडिंगें हैं, जैसे जनित्र के बारे में आप तैयार कर लीजिएगा, सिद्धांत कार्यविधि सब तैयार कर लेना, या तो जनित पूछेगा या तो विद्युत मोटर का सिद्धांत कार्यविधि ये सब पूछेगा। ये दो क्वेश्चन आपको बोर्ड पेपर में हंड्रेड परसेंट तैयार करके जाना और छः नंबर आपके पक्के होने वाले हैं दोस्तों, ये इसको ध्यान ध्यान रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए आगे आपका, निम्नलिखित यौगिकों की संरचना चित्रित कीजिए। क्लोरोप्रोपेन, टू मेथिल प्रोपनेल, यहाँ पर देखिए two comma two di methyl butanal, pentanoic अम्ल, इसको भी याद रखिएगा। कितने नंबर का? चार नंबर का है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर दिया गया छठवां क्वेश्चन, कुछ तत्वों के परमाणु क्रमांक नीचे दिए गए हैं, दस, दस, बीस, सात, चौदह। अब तत्वों की पहचान कीजिए, आवर्त सारणी में इन तत्वों की समूह संख्या तथा आवर्त लिखिए। ये कितने नंबर का है? चार नंबर का है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों है, आवर्त निम्नलिखित अभिक्रिया में प्रत्येक के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए। देखिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखना है कितने नंबर का? छः नंबर का दोस्तों, एक एक नंबर का। देख लीजिए, ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, प्लस यहाँ पर क्या रहेगा, कैल्शियम कार्बोनेट प्लस जल। यही सब आपको क्रिया भी, क्रिया वाला भी आपको देख लेना है, कैसे क्रिया कराना है, क्या चीज़ है, इसको भी पढ़ लेना है। हंड्रेड परसेंट इस तरह का आपके बोर्ड पेपर में छः नंबर का आने वाला है। अब देखिए अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर देखिए अथवा करके दिया है, निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। अब देखिए दोस्तों क्या होगा, आपको टिप्पणी भी लिखने के लिए देगा, देगा कितने नंबर का, छः नंबर का देगा। और इसमें देखिए जैसे संयोजन क्रिया हो गया, आपको मालूम है, संक्षारण भर्जन। जैसे संक्षारण क्या होगा, जो धातु होता है वायु तथा नमी से क्रिया करके नष्ट होना क्या कहलाता है, संक्षारण कहलाता है। इसको याद रखिएगा दोस्तों, मैं बता दे रहा हूँ क्या है संक्षारण, धातु वायु तथा नमी से क्रिया करके जब नष्ट होने लगता है तो संक्षारण कहलाता है। जैसे उदाहरण के तौर पे लोहे में जंग लगना, ये भी ध्यान रखना। चलिए अगला क्वेश्चन आपका देखिए, आठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित संकरणों में संतति की विशेषता बताइए। अब देखिए यहाँ पर ये सब दिया गया है दोस्तों, जो कैपिटल आर है, कैपिटल वाई है, यक्स है, ये यहाँ पर स्मॉल are है, स्मॉल वाई है। जो देखिए जो गोल है, पीला है, झुर्रीदार है, हरा है, इसको ध्यान रखिएगा। आपको दोस्तों क्या करना है ना, बायोलॉजी पे भी थोड़ा सा ध्यान देना है। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको बताने हैं। कितने नंबर के हैं दोस्तों, आप यहाँ पर देखिए चार नंबर का क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, रंध्रों के खुलने तथा बंद होने की प्रक्रिया को चित्र द्वारा स्पष्ट कीजिए। कितने नंबर का? चार नंबर का। Very very most important question दोस्तों आपके बोर्ड पेपर के लिए। अगला क्वेश्चन है दसवां, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड स्तर का नियंत्रण करने के लिए कुछ उपयोग उपायों का सुझाव दीजिए। कितने नंबर का? चार नंबर का। अगला क्वेश्चन है, वृक्कों में मूत्र निर्माण की प्रक्रिया का सचित्र वर्णन कीजिए और कितने नंबर का? छः नंबर का है दोस्तों। अथवा करके दिया है, मानव के नर जनन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए। कितने नंबर का? नौ नंबर का। इसको याद रखिएगा। सारे के सारे क्वेश्चन दोस्तों आपके बोर्ड पेपर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों मैंने जितने भी क्वेश्चन थे आपको बता दिए, जो वैकल्पिक क्वेश्चन थे मैंने उनको सॉल्व भी करवा दिया। अगर दोस्तों चैनल पर नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर सभी विषय का अच्छे से तैयारी कराया जा रहा है और हम लोग अच्छे से भी आप लोगों को तैयारी करने का प्रयास भी कर रहे हैं। तो दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।